अज़ीज़ तलबा व तालिबात, आदाब। Directorate of distance education Maulana Azad National Urdu University के इस तालीमी प्रोग्राम में मैं डॉक्टर शेख महबूब बादशाह आपका खैर मकदम करता हूँ। आज के इस तालीमी प्रोग्राम में हम अठारह सौ सत्तावन के गदर की तारीख़ नवीसी को समझने जा रहे हैं। इसको समझाने के लिए हमारे बीच एक मशहूर मुअर्रिख मौजूद हैं, वो प्रोफेसर अजीज़ुद्दीन हुसैन साहब, जो जामिया मिलिया इस्लामिया के हैं। उन्वान के अंदर जाने के पहले हम प्रोफेसर अजीज़ुद्दीन हुसैन साहब का तारुफ़ कराना चाहते हैं। प्रोफेसर अजीज़ुद्दीन हुसैन साहब जामिया मिलिया इस्लामिया के शोबे तारीख़ से जुड़े हुए हैं और डीन फैकल्टी ऑफ ह्यूमैनिटीज़ और सोशल लैंग्वेजेस के डीन भी रह चुके और director Jamia archives, director Premchand archives, director Raza archives Rampur Uttar Pradesh और सर तकरीबन 27 बुक्स लिखे हैं और आपको इस बात को सुन के खुशी होगी कि उन्होंने 200 से ज़्यादा आर्टिकल्स लिखे हैं और उनकी अहम किताब हैं structure of politics under Aurangzeb और 1857 revisited calendar of doctor Zakir Hussain's correspondence. Sir, हम इस तालीमी प्रोग्राम में आपका दिल की गहराइयों से खैर मकदम करते हैं।
शुक्रिया।
सर, आज हम अठारह सौ सत्तावन के गदर की तारीख़ नवीसी को अपने स्टूडेंट्स को बताना चाहेंगे। अठारह सौ सत्तावन की गदर की हिंदुस्तान की तारीख़ में क्या अहमियत है और ये गदर जदीद हिंदुस्तान की तारीख़ी नक्शे को बदलने में क्या रोल अदा किया है?
देखिए, जहाँ तक अठारह सौ सत्तावन का ताल्लुक़ है, इसकी बुनियाद बैटल ऑफ प्लासी से शुरू हुई, फिर दूसरी बुनियाद बक्सर में रखी गई और आहिस्ता आहिस्ता ब्रिटिश राज ने हिंदुस्तान को कैप्चर करना शुरू किया और आहिस्ता आहिस्ता जो हिंदुस्तानी राजा और नवाब और मुग़ल एम्परर थे, इनकी पावर्स को कम करना, उनको ख़त्म करना का सिलसिला शुरू किया। इसी के साथ एक और प्रॉब्लम जो हिंदुस्तानियों के साथ आई ब्रिटिश राज में, वो ये थी कि जो यहाँ के हिंदुस्तान के क़दीम रहने वाले थे वो ज़्यादातर तिजारत पेशा लोग थे।
जी।
लेकिन जब से सल्तनत इस्टेब्लिश हुई और मुग़ल एम्पायर तक मुसलमान जो थे ज़्यादातर एडमिनिस्ट्रेशन में थे और औरंगज़ेब के अहद तक मैं समझता हूँ सेवेंटी परसेंट जो सर्विसेज थी वो मुसलमानों के पास थी, थर्टी परसेंट नॉन मुस्लिम्स के पास थी।
जी। जी। जी।
ब्रिटिश राज के नाफिज होने के बाद इन सर्विसेज में कमी आना शुरू हुई।
जी।
उसका नतीजा ये हुआ कि इस राज का असर अवाम पे ज़्यादा पड़ा, इसलिए कि जब उनको नौकरी नहीं मिली, उनके पास कोई दूसरा पेशा था नहीं, काश्तकारी नहीं था, तिजारत नहीं था और कोई प्रोफेशन नहीं था।
जी।
थोड़े छोटे प्रोफेशन थे जिससे बहुत कम तादाद जो थी, लेकिन जो उमरा थे, जो जो एडमिनिस्ट्रेशन का हिस्सा थे, उनकी तादाद में ज़बान की वजह से, एडमिनिस्ट्रेटिव स्ट्रक्चर बदलने की वजह से, और इस बात को सर सैयद ने भी असबाब बगावत हिंद में लिखा है कि ये क्राइसिस अवाम में शुरू हुआ और इसीलिए हम देखते हैं कि इसमें एक बड़ी तादाद ने रिएक्ट किया जो ब्रिटिशर्स की इस पॉलिसी का नतीजा हुआ, जिसको आम हिस्टोरियंस ने ज़्यादा नोटिस नहीं लिया।
जी।
मेरी अपनी ज़ाती राय ये है कि ये जो नौकरियों में कमी आई, इसने आम तबके को ज़्यादा मुतासर किया। और इसी तरीके से जो उस दौर के लेटर्स हैं, डॉक्यूमेंट्स हैं, दस्तावेज़ात हैं, उसमें भी इसकी झलक जो है वो नुमायाँ नज़र आ रही है।
जी, जो तब्दीलियाँ हुई हैं अठारह सौ सत्तावन के गदर के बाद, क्या आप इस पे कुछ रोशनी डाल सकते हैं?
अट्ठारह सत्तावन के ग़दर के बाद एक जो अहम तब्दीली आई कि ये जो ब्रिटिश ऑफिसर्स थे और जो हुकूमत थी इंग्लैंड की, इसने इसका बड़ा नोटिस लिया, इसलिए कि उन्होंने सोचा कि हमने क्या गलतियाँ की कि जिसके नतीजे में ये हिंदुस्तानियों ने हमारे ख़िलाफ़ तलवार उठाई। इसको उन्होंने स्टडी किया और फिर ब्रिटिश राज बाकायदा इन्होंने इस्टेब्लिश किया और उन तमाम प्रॉब्लम्स को स्टडी किया कि जो इससे पहले उनके राज में हिंदुस्तानियों को फेस करनी पड़ी और जिसकी वजह से हिंदुस्तानी जो थे, क्योंकि शुरू में नहीं लड़े, बक्सर के बाद नहीं लड़े, लेकिन 1857 में जाके सिचुएशन ऐसे इसको स्टडी किया, प्लस असबाब बगावत हिंद ने भी ये बात सर सैयद ने लिखी कि मैंने ये काम इसलिए किया ताकि अंग्रेज़ इसको स्टडी करें और अपनी गलतियों को देखें कि उन्होंने, तो इस लिहाज से अठारह सत्तावन ने एक नई राह ब्रिटिश गवर्नमेंट को दी कि अब उन्हें हुकूमत जो है हिंदुस्तान में किस तरीके से चलानी होगी ताकि जो अनपॉपुलर हो गए हैं उसमें उन्हें पॉपुलैरिटी मिल जाए।
तो आप ये बताना चाह रहे हैं कि कंपनी राज से हुकूमत डायरेक्ट ब्रिटिश राज में चला गया।
ब्रिटिश राज, हाँ। जी जी।
सर, अब हम थोड़ा आगे बढ़ेंगे। हम हिंदुस्तानी अठारह सौ सत्तावन को इस नज़र से देखेंगे कि ये हिंदुस्तानियों की पहले जंग आज़ादी थी और आज भी हम इसी बात को मान रहे हैं, लेकिन अंग्रेज़ कभी इस बात को मानने के लिए तैयार नहीं थे।
हम्म। हम्म। हम्म।
वो हमेशा ये बात साबित करने का कोशिश कर रहे थे और आज भी चंद अंग्रेज़ मुअर्रिख इस बात को साबित करने का कोशिश करते हैं कि ये हिंदुस्तान हिंदुस्तानियों की जंग आज़ादी कभी भी नहीं रही, ये सिर्फ सिपाहियों का एक म्यूटिनी था, सिपाही म्यूटिनी था।
हम्म। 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 हम्म।
तो क्यों ये अलग अलग किस्म के, एक तो जंग आज़ादी, एक सिर्फ सिपाहियों का म्यूटिनी, तो इस तरह दो अलग नज़रियात हमारे सामने क्यों आ रहे हैं?
हम्म। हम्म। आ, उसकी वजह बादशाह साहब ये है कि चाहे वो हिंदुस्तानी मुवर्रख़ीन हों या ब्रिटिश मुवर्रख़ीन हों, इनकी जो पूरी नज़र है वो ब्रिटिश डॉक्यूमेंट्स पे है। इनकी नज़र फ़तावों पे नहीं है, इनकी नज़र लेटर्स पे नहीं है जो लोगों ने उर्दू ज़बान में लिखे, इनकी नज़र उन नज़मों पे नहीं है, इनकी नज़र उन मसनवियों पे नहीं है कि जो ब्रिटिश राज के ख़िलाफ़ लिखी गई और जिसकी वजह से एक ये फ़ज़ा बनी। जहाँ तक अंग्रेज़ पॉइंट ऑफ व्यू का सवाल है, उसने इसको म्यूटनी इसलिए किया कि ताकि इसको बिलिटल किया जा सके, इस चीज़ को ढका जा सके कि ये आम हिंदुस्तानी का वो नहीं था, बल्कि ये तो फ़ौजियों का एक बगावत थी।
जी।
जो मैंने पहले बात कही कि 70 परसेंट जो सर्विसेज थी वो कम हो गई, तो इससे आम हिंदुस्तानी मुतासर हुआ। जो ब्रिटिश आर्मी में लोग थे वो तो मुतासर नहीं हुए, वो तो सर्व कर रहे थे, लेकिन जो डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन है, जो तहसीलदार या और पोजीशंस हैं, वो सब अंग्रेज़ों ने अपने पास रखी। नतीजा ये हुआ कि वो कम हो गई। लिहाजा इसका पूरा पूरा असर, यानी मेरे ख़ानदान में भी एक माफ़ी नवाब आसफ़ुद्दौला ने हमारे इमामबाड़े को दी, तो डलहौज़ी ने चार गांव ज़ब्त कर लिए और एक गांव कह दिया कि ये काफ़ी है। तो इसका मतलब ये है कि ये सिपाही से नहीं था, बल्कि हमारे जो बुज़ुर्ग थे वो सूफ़ी थे। इसका मतलब ये है कि सूफ़ी भी मुतासर हो रहा है। खानकाहों की, दरगाहों की जो ग्रांट्स मुग़ल एम्पायर या नवाबों ने दी थी, उनको भी कम कर दिया, उनको ज़ब्त कर लिया कि ये इसका इस्तेमाल हम करेंगे। तो इन डॉक्यूमेंट्स को अभी तक हाईलाइट नहीं हो पाए। इनको ना तो इंडियन हिस्टोरियंस ने, इंडियन हिस्टोरियंस का प्रॉब्लम ये है कि जो मिडीवल हिस्टोरियंस हैं वो अठारह सत्तावन पर काम नहीं करते। वो समझते हैं कि हमारा जो है वो औरंगज़ेब पे ख़त्म हो गया या ज़्यादा से ज़्यादा मोहम्मद शाह पे ख़त्म हो गया। जो मॉडर्न हिस्टोरियंस हैं उनकी समझ फ़ारसी और उर्दू जो डॉक्यूमेंट्स हैं, जो दस्तावेज़ात हैं, वहाँ तक नहीं है, क्योंकि अट्ठारह सत्तावन के जो उर्दू दस्तावेज़ दस्तावेज़ात हैं वो भी पर्शियनाइज्ड हैं, बल्कि उसकी उर्दू में आधी उर्दू और आधी फ़ारसी है। तो जो मॉडर्न हिस्टोरियंस हैं, जो JNU, Delhi University या कलकत्ता यूनिवर्सिटी के जो हिस्टोरियंस हैं, वो उनकी नज़र इन डॉक्यूमेंट्स में नहीं है। जो बीस हज़ार documents National Archives of India या यूपी स्टेट आर्काइव्स लखनऊ या और दूसरी जगहों पे, या जो रोज़नामचे हैं या जो लेटर्स हैं, जो मसनवी हैं, मॉडर्न इंडियन हिस्टोरियंस की नज़र उस पर नहीं है।
लखनऊ।
नतीजा ये है कि वो मॉडर्न इंडियन मॉडर्न हिस्टोरियंस जो हैं वो सिर्फ अंग्रेज़ों के जो डॉक्यूमेंट्स हैं, अंग्रेज़ों ने जो बात कही उसकी बुनियाद पे, इसीलिए एनसीईआरटी की किताब में भी रिवोल्ट ऑफ 1857 लिखा हुआ है। इसका मतलब ये है कि आज तक हम इस बात को क्लियर नहीं कर पाए बच्चों के लिए कि ये हमारी आज़ादी की लड़ाई थी। आप देखिए हिस्टोरियंस की किताब, इंडियन ब्रिटिश हिस्टोरियन की बात नहीं कर रहा, they always write revolt of 1857। तो ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी में भी अभी हमारी समझ अठारह सत्तावन पर पूरी नहीं हो पाई।
तो हम क्लियरली नहीं कह पा रहे हैं कि क्या ये रिवोल्ट था, ये रिबेलियन था, ये म्यूटिनी था।
हाँ जी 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 हाँ।
जैसा आप बता रहे हैं कि डॉक्यूमेंट्स की हिस्टोरियंस ने टाइम को पार्टीशन किया, डॉक्यूमेंट्स को पार्टीशन किया, इस बात को हम थोड़ा आगे जाके लेंगे, लेकिन हम इस बात को खुलासा करना होगा कि अंग्रेज़ों ने इसको सिर्फ म्यूटिनी ही क्यों कहा, 1857 सिपाही म्यूटिनी, कि आप बात करते करते एक लफ्ज़ आपने इस्तेमाल किया, उनका मुखौटा खुल जाएगा, तो क्या खुल सकता था?
हाँ। हम्म हम्म हाँ।
क्या क्या आप ये कहना चाहते थे कि उन्होंने रूल ऑफ लॉ की बात की थी, वो कहते थे कि वो हिंदुस्तानियों की माए बाप थे, उन उनका अच्छा देखभाल करेंगे, तो हकीकत में ये बात नहीं थी, वो बेरहम होके यहाँ के लोगों को कुचल रहे थे।
हाँ। हाँ। हाँ हाँ। हाँ। बिल्कुल बिल्कुल।
तो उनका रूल ऑफ लॉ की अदल पसंद हुकूमत, क्या ये सब आ, निकल जाता था?
हम्म। हाँ जी जी जी। हाँ नहीं नहीं।
ये ये मुखौटा खुलता था अंग्रेज़ों का?
हाँ नहीं नहीं अगर वो म्यूटनी से आगे बढ़ते तो वही बात आती सर सैयद वाली।
जी। जी।
सर सैयद ने कहा कि इन्होंने इतने बड़े अरसे में जो यहाँ हिंदुस्तानी थे उनके दिलों को जीता नहीं।
जी। जी।
तो अब ज़ाहिर है एक ज़ालिम हुकूमत है तो वो अगर इससे आगे जाएगी तो नतीजा क्या होगा कि उनकी पूरी पॉलिसीज़ जो हैं वो ओपन हो जाएंगी। जैसे मैंने कहा कि अब दरगाहें सूफ़ी उनकी भी ग्रांट्स ज़ब्त कर ली, वो कौन सा आर्मी में थे, वो कौन सा ब्रिटिश आर्मी को सर्व कर रहे थे।
जी। तो सिर्फ सिपाही नहीं बल्कि किसान भी इसमें हिस्सा ले रहे थे, सूफ़ी भी इसमें हिस्सा ले रहे थे, आम लोग इसमें हिस्सा ले रहे थे।
हाँ। जी जी जी। जी जी बिल्कुल बिल्कुल। जी।
तो हम उस ओर जा सकते हैं कि सिपाही अंग्रेज़ों के हुकूमत से वो नाखुश थे इसलिए वो नहीं लिए, बल्कि किसान भी नाखुश थे इसलिए हिस्सा लेने में मजबूर हुए, सूफ़ी भी नाखुश थे इसलिए हिस्सा लेने में मशहूर हुए।
हाँ। हाँ हाँ। हाँ। जी। हाँ। जी। हाँ।
तो सर अब हम आपसे ये जानना चाहेंगे कि अठारह सौ सत्तावन के गदर के बारे में सर सैयद अहमद ख़ान साहब की क्या राय थी, उनके साथ साथ वी डी सावरकर साहब की क्या राय थी?
सर सैयद ज़ाहिर है एक हमें जहन में ये बात भी रखनी चाहिए कि जो आदमी जिस सेंचुरी में काम कर रहा है वो उसका भी ख्याल करना चाहिए।
जी। जी।
अब सारे सर सैयद भी ब्रिटिश एडमिनिस्ट्रेशन का हिस्सा थे, तो उन्होंने भी एक आम बात यही कही कि साहब बगावत, उन्होंने भी जंग आज़ादी नहीं कहा, लेकिन जो उन्होंने रीज़न्स दिए हैं, जो रीज़न्स दिए हैं उससे अगर हम उसको पढ़ें और उस पर गौर करें तो उससे यही उभर के आता है कि हिंदुस्तानी आजिज़ आ गए ब्रिटिश पॉलिसीज़ की तरफ से, जिस तरीके से उन्होंने क्रश किया।
जी। जी।
और मैं समझता हूँ सर सैयद का ये बड़ा जुर्रतमंदाना कदम था। 1857 में ये हादसा हुआ और उसके एक साल के अंदर वो ये किताब लेके आ गए। यानी उनके अपने हिंदू मुसलमान दोस्तों ने उन्हें मशवरा दिया कि तुम क्या गज़ब कर रहे हो, ये क्यों किताब लिखी, क्यों इसे वहाँ भेज रहे हो लंदन, तुम्हें मार दिया जाएगा। तो सर सैयद ने लिखा है कि मैंने अपनी ज़िंदगी गुजार ली, अब अगर मुझे अंग्रेज़ मार भी देंगे तो मुझे कोई गम नहीं होगा। तो ये सर सैयद का जुर्रतमंदाना कदम था। लोगों ने तो बहुत बाद में लिखा है। तो ये करेजियस कदम है सर सैयद का, और ये हमको सोचना चाहिए कि आज हम किन चीज़ों पे कितना रिएक्ट कर पाते हैं। अरे ब्रिटिश राज, हुकूमत, बादशाहत, शहंशाहियत, ब्रिटिश इम्पीरियलिज्म के ख़िलाफ़ उस शख्स ने अपनी जान को ख़तरे में डाल के इस किताब को लिखा, न सिर्फ लिखा बल्कि ब्रिटिश, यानी मैंने एक डॉक्यूमेंट इसमें कोट किया है अपनी किताब में। अमरोहा के एक साहब थे, उन्होंने एक मसनवी लिखी अंग्रेज़ों के ख़िलाफ़, और जब क्रश करना शुरू किया है अंग्रेज़ हुकूमत ने, तो उनके ख़ानदान वालों ने उस मसनवी के टुकड़े कर दिए, और कुछ किसी ख़ानदान में, कुछ किसी ख़ानदान में, ताकि अगर अंग्रेज़ों को कुछ हिस्सा मिल जाए तो ये समझ ना सकें। यानी एक तरफ तो ये डर और खौफ था कि मतलब मसनवी के टुकड़े कर दिए। सर सैयद ने लिखा, छापा और भेजा लंदन, और उस पर कई पार्लियामेंटेरियंस ने कहा कि इसको सख्त सज़ा मिलनी चाहिए, इसने बड़ी बदतमीज़ी की है, इसने हमें ज़ालिम बताया है विद इन इन्वर्टेड कॉमास में। तो ऐसा नहीं कि कहा नहीं, ये भी कहा, लेकिन मैं समझता हूँ वी डी सावरकर पहले स्कॉलर हैं जिन्होंने इसको फर्स्ट वार ऑफ इंडिपेंडेंस कहा।
जी।
ये उनका एक बड़ा, मैं समझता हूँ, मेरिट है कि उन्होंने हाँ।
और उन्होंने हिंदू मुस्लिम यूनिटी, हिंदू मुस्लिम इत्तेहाद पे भी काफ़ी जोर डाला था उसमें।
हाँ जी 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 जी।
तो बाद में कुछ और वो लिखने में गए थे।
जी हाँ।
तो बहुत सारे लोगों का ये सोचना है कि अठारह सौ सत्तावन के गदर में हिंदू मुस्लिम इत्तेहाद इतना उभर के आया, बाद में वो नहीं रहा।
हाँ।
तो आप इस पे कुछ?
बाद में नहीं रहा। आ, इसमें मैं आपको बताऊँ, एक डॉक्यूमेंट है कि जो ब्रिटिश हायर ऑफिसर ने डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट बरेली को पचास हज़ार रुपये भेजे।
जी। जी।
आ, और एक लेटर के साथ कि ये पचास हज़ार रुपये 1857 के कि ये आप हिंदुओं में डिस्ट्रीब्यूट कीजिए।
जी। अठारह सौ सत्तावन में पचास हज़ार रुपये का इनाम।
पचास हज़ार हाँ कि ये आप बरेली के हिंदुओं में डिस्ट्रीब्यूट कीजिए कि वो मुसलमानों से लड़ें, मुसलमानों से लड़ें।
जी। जी।
उसमें उसका जवाब भी मौजूद है उस डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर का कि मैंने बहुत कोशिश की हिंदुओं ने ये पैसा लेने से इनकार कर दिया और कहा कि हम मुसलमानों से नहीं लड़ेंगे। तो ये डॉक्यूमेंट इस बात की शहादत दे रहा है कि हिंदू मुसलमान सब मुत्तहिद थे और साथ मिल के ये लड़ाई लड़ रहे थे। इसमें और भी डॉक्यूमेंट्स हैं इससे मुतालिक, लेकिन ये बड़ा ग्लेयरिंग डॉक्यूमेंट है कि जिसमें बरेली के हिंदुओं ने पचास हज़ार की रकम लेने से इनकार कर दिया इस बुनियाद पे कि वो मुसलमानों से नहीं लड़ेंगे।
तो हिंदू मुस्लिम यूनिटी अठारह सौ सत्तावन के गदर का एक लेसन है जो आज के हिंदू मुसलमान भी इसको लेके आगे बढ़ना चाहिए।
बिल्कुल बिल्कुल। जी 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 जी। एक दफ़े बरेली में कम्युनल राइट हुआ, तब मैंने अख़बार में ये लेटर इसके साथ दिया था कि आज के हिंदुस्तान में बरेली का हिंदू मुसलमान लड़ रहा है, लेकिन 1857 का जो हिंदू मुसलमान था उसने आपस में लड़ने से इनकार कर दिया।
जी। जी। तो ऐसे चीज़ और एक विरासत, हमारी तारीख़ी विरासत जैसे इनको हमें आगे ले जाना चाहिए।
हाँ। जी जी जी। जी जी। जी जी।
आम तौर पे ये माना जाता है कि अठारह सौ सत्तावन का गदर शुमाली हिंदुस्तान में ज़्यादा था और जनूबी हिंदुस्तान में कम था।
हम्म। हम्म।
तो किस हद तक हम इस थियोराइजेशन को मान सकते हैं?
असल में देखिए, उसमें मसला ये था कि ज़्यादातर जो पूरा असर था वो शुमाली हिंदुस्तान पे था और जनूबी हिंदुस्तान इससे ज़्यादा मुतासर नहीं हुआ था।
जी। जी।
न उन्होंने इतनी स्ट्रॉन्ग पकड़ अभी तक हो पाई थी जनूबी हिंदुस्तान पे, लेकिन जो शुमाली हिंदुस्तान है उसमें ब्रिटिश राज की बहुत जड़ें मजबूत हो चुकी थी।
जी। जी। जी।
उसी का नतीजा हुआ कि रिएक्शन इधर तो हुआ, लेकिन उधर वो रिएक्शन उतना सख्त नहीं हो सका।
जी।
बाद में हुए रिएक्शंस जनूबी हिंदुस्तान में भी, लेकिन 1857 में इतना सख्त रिएक्शन उधर नहीं हो सका।
जी।
उसकी वजह यही है कि यहाँ इन्होंने अपनी जड़ें जो थीं वो बहुत मजबूत कर ली थी।
तो यहाँ Hyderabad रेसिडेंसी में पठान तुरेबाज खान, उन्होंने बगावत की थी।
हाँ। जी जी हाँ।
तो इसीलिए आम तौर पे तुरेबाज खां की मेमोरी इस तरह लोग याद करते हैं उनको कि अगर कोई बहादुरी दिखा रहे हैं या कुछ और कर रहे हैं, क्या क्या तुरम खां हो क्या, ऐसे कहते हैं।
हाँ। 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 जी जी। हाँ। हाँ जी जी।
तो दक्कन में ज़्यादा उनको तुरुम खां कहते हैं।
हाँ।
और हिंदुओं में भी और मुसलमानों में भी उनकी याद ऐसी है कि तुरुम खां, हाँ वो क्या ऐसे।
हाँ। हाँ। जी जी जी। जी जी।
और कर्नूल नवाब ने भी
हाँ।
रिवोल्ट किया रिसेंटली मल्लमपल्ली चंद्रा ने ये Muslim conspiracy in British India कह के एक किताब लाई है।
जी जी। जी जी। जी जी। जी जी। लेकिन वो इतना स्ट्रांग नहीं था जितना कि हाँ इधर शुमाली हिंदुस्तान।
जितना शुमाली हिंदुस्तान में ये था।
ये तो बिल्कुल कोलैप्स हो गया था।
जी जी।
वो तो ये समझिए कि अगर राजस्थान और पंजाब के राजा अंग्रेज़ों को सपोर्ट न करते तो हो सकता था कि ये हिंदुस्तानी उसमें कामयाब हो जाते।
जी।
इनकी सपोर्ट ने ब्रिटिश राज को काफ़ी मजबूती दी।
जी।
क्योंकि अच्छा इसका अजीब बात है, पंजाब का अवाम, राजस्थान का अवाम अंग्रेज़ों के ख़िलाफ़ था।
जी।
और उन्होंने जब अठारह सत्तावन के बाद यहाँ से लोग भागे तो उन्होंने पनाह दी। और ऐसे डॉक्यूमेंट्स हैं कि उन्होंने वहाँ के राजाओं से कहा कि इनको पकड़ के हमें दो तो अवाम ने कोऑपरेट नहीं किया राजस्थान और पंजाब के, और उनको दिए ही नहीं, हैंडओवर ही नहीं किया। राजाओं को क्या मालूम कि लोग कहाँ छुपे हुए हैं, किसके घर में छुपे हुए हैं।
जी।
तो आ, अगर राजस्थान के राजा और पंजाब के राजा सपोर्ट न करते ब्रिटिश गवर्नमेंट को तो हो सकता है, हालांकि हिस्ट्री में हम ये नहीं कह सकते, लेकिन कामयाब हुई मिल सकती थी।
जी। तो एक और हम देख रहे हैं कि आम लोग मिल रहे हैं अंग्रेज़ों के हुकूमत को हिंदुस्तान से निकालने के लिए, लेकिन यहाँ के हुक्मरान नहीं मिल पा रहे थे।
हाँ। जी जी। हाँ। जी जी।
तो 19वीं सदी के पहले हिस्से में कौमियत के फीलिंग को एक्सपेक्ट करना भी आ, शायद ये हिस्टोरिकल है।
हम्म। हाँ।
तो अब आगे चल के हम आपकी किताब पे आ जाते हैं, जो आपने तकरीबन बहुत सारे रिकॉर्ड्स को देख के एक अहम किताब 1857 रीविजिटेड को निकाले हैं।
हम्म।
आ, उस किताब पे हम गुफ्तगू करने के पहले चंद चीज़ जो हिस्ट्री से आज समाज में और स्पेशली हमारे स्कूल्स में जो काम हम कर सकते थे लेकिन कर नहीं पा रहे हैं, वजह कुछ भी हो, जैसे समझ लीजिए कि कोई लड़की स्पेशली, चाहे हिंदू हो या मुसलमान हो या किसी और मज़हब की हो, अगर बहादुरी दिखा रही है, चालाक है, इंटेलिजेंट है, कुछ लीडरशिप क्वालिटीज़ दिखा रही हैं, तो तुरंत कहते हैं ये झांसी की रानी है, अप्रिशिएट करते हैं उसको, लीडरशिप पोजीशंस लेने के लिए टीचर्स एंकरेज करते हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
बड़ी अच्छी बात है, खुशी होती है ऐसे बच्चों को देख के, ऐसी लड़कियों को देख के, और इस तरह एंकरेज करने वाले टीचर्स को देख के
हम्म। हम्म।
अच्छा लगता है,
हम्म।
और ऐसा होना भी चाहिए।
हम्म।
लेकिन इसके साथ साथ कभी हमें लगता है कि झांसी की रानी जैसे ही बहादुरी दिखाई हुई, बेगम हजरत महल को हमने पूरी तरह भुला दिया।
हम्म। हम्म।
हम ये भी कह सकते हैं बेटी बेगम हजरत महल जैसी है, बेगम हजरत महल की मेमोरी को पूरी तरह ही भुला दिया हमने।
हम्म।
कोई लड़की अगर बहादुरी दिखा रही है, एक्टिव है, लीडरशिप कैपेबिलिटीज़ दिखा रही है, मैं तो नहीं मानता कि किसी उर्दू स्कूल में इस तरह इंटेलिजेंस, लीडरशिप क्वालिटी दिखाने वाली किसी लड़की को बेगम हजरत महल को एक रोल मॉडल जैसे पेश कर रहे हैं।
हम्म। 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 हम्म।
तो क्या वजह हो सकता है कि झांसी की रानी एक सुप्रीम रोल मॉडल जैसे उभर आ रही हैं, बेगम हजरत महल पीछे पड़ गए हैं?
हम्म। हम्म। 2007 में जब अठारह सत्तावन की डेढ़ सौवीं सालगिरह मनाई गई तो कुछ मुस्लिम ऑर्गेनाइजेशंस ने भी सेमिनार किए और अखबारों में लिखा और कहा कि साहब जितना मुसलमानों का कंट्रीब्यूशन था उतना काम नहीं किया, वो हाईलाइट नहीं हुआ।
जी। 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 जी।
तो मैंने उसका जवाब उनको ये दिया
जी।
कि आपका कारनामा था, आपके बुज़ुर्गों का कारनामा था, तो आपने उसे हाईलाइट किया होता। आप तो अठारह सत्तावन के बाद से लेके उस वक्त तो लोगों ने लिखा, लेकिन फिर हम सो गए। और इन्हीं सर सैयद की हिम्मत देखिए कि अगले ही साल लिख दिया। उसके बाद फिर हमने अठारह सत्तावन को छुआ नहीं। डॉक्यूमेंट्स जैसे अभी मैंने अर्ज़ किया उर्दू और फ़ारसी में थे। अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी है, जामिया मिल्लिया इस्लामिया है, शोबे तारीख़ है, शोबे फ़ारसी है, शोबे उर्दू है। इनकी ज़िम्मेदारी थी आज़ाद हिंदुस्तान में कि इस चीज़ पे स्पेशल फोकस करते, क्योंकि ये लीडिंग इंस्टीट्यूशंस हैं हिंदुस्तान में, और इनके पास हिस्टोरियंस थे, इनके पास उर्दू के स्कॉलर्स थे, इनके पास फ़ारसी के स्कॉलर्स थे, लेकिन जितनी अहमियत इन इदारों को इस पे देनी चाहिए थी या दूसरे इदारों को देनी चाहिए थी, उतनी नहीं दी। लखनऊ ने भी या अवध ने बेगम हज़रत महल पे कोई काम नहीं किया, ना प्रोजेक्ट किया। तो अब जब प्रोजेक्ट नहीं किया, जब उसको लिखा नहीं, तो वो तारीख़ का या वो आज के समाज का वो हिस्सा नहीं हो सकता। उसकी एक मिसाल मैं आपको दूं कि करबला का वाक़या 680 में हुआ, कितना अरसा गुजर गया। अगर हर साल मुहर्रम में इसको रिवाइव न किया जाता तो मुसलमान इसे भी भूल चुके होते।
तो ये मुसलमानों की ज़िम्मेदारी थी कि वो अठारह सौ सत्तावन की जो ये तारीख़ी दस्तावेज़ात हैं उस पे काम करते, और जितने लोग थे जिनका कंट्रीब्यूशन था उनकी बायोग्राफीज़ तैयार करते, उसको हाईलाइट करते, उसको उर्दू, फ़ारसी, अंग्रेज़ी में करते, तब बेगम हज़रत महल हिस्सा बनती। लेकिन बेगम हज़रत महल पे हमने काम ही नहीं किया। तो बेगम हज़रत महल जो हैं वो अवाम का हिस्सा नहीं बन सकी। रानी झांसी पे लोगों ने नज़में लिखी, लोगों ने लेसन्स लिखे, लोगों ने मज़ामीन लिखे, और वो अवाम की समझ का हिस्सा बनी। आ, जैसे एक फ़ारसी की मसल है मशहूर कि ज़बान ख़ल्क़ को नक़ारे खुदा समझो। तो जो ज़बान है आम आदमी की वो पूरे दुनिया में तमाम में छा जाती है, उसे दबा नहीं सकते आप। तो हमने अपनी ज़िम्मेदारी, ख़ासतौर से ये जो हमारे दो इदारे थे पहले, अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी और जामिया मिल्लिया इस्लामिया, इन्होंने इस ज़िम्मेदारी को नहीं निभाया, क्योंकि आज़ाद हिंदुस्तान में इस सकाफ़त की हिफाजत की ज़िम्मेदारी इन दो बड़े इदारों को थी कि जो पूरा नहीं किया। मैं समझता हूँ असबाब बगावत हिंद का पहला पब्लिकेशन अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी ने शाये नहीं किया, खुदा बख्श लाइब्रेरी पटना ने शाये किया। तो अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी ने तो अब छापा है असबाब बगावत हिंद, जो इसका फाउंडर है इस यूनिवर्सिटी का। तो हमने तो आ, कुछ किया ही नहीं, तो हम उसको रिवाइव कैसे करेंगे, उसको हम समझ का हिस्सा कैसे बनाएंगे।
अपनी किताब के बारे में बताएंगे जो 1857 रीविजिटेड। आपकी किताब इसी उन्वान पे आई हुई है, दूसरे किताबों से किस तरह अलग है?
देखिए, इसका क्रेडिट मेरे दोस्त अनिल लौरिया हैं, जो सुप्रीम कोर्ट में वकील हैं। उन्होंने मुझे 26 जनवरी 2001 को सजेस्ट किया कि भाई अजीज़ साहब, ये 2007 में 1857 की 150th एनिवर्सरी हो रही है, आपको फ़ारसी आती है तो आप इस पर काम कीजिए। मैंने उनसे कहा कि मैं तो तारीख़ अहद वुस्ता का तालिब इल्म हूँ। कह नहीं नहीं आप काम कीजिए। तो खैर फिर मैंने इन डॉक्यूमेंट्स पे काम किया, national archives, UP state archives Lucknow, इनसे मैंने तकरीबन एक हज़ार डॉक्यूमेंट्स नकल किए और हंड्रेड एंड फिफ्टियथ एनिवर्सरी के लिहाज से मैंने उस एक हज़ार डॉक्यूमेंट्स में से डेढ़ सौ डॉक्यूमेंट्स सेलेक्ट किए और उसका एक डॉकेटिंग की, और अंग्रेज़ी में पूरा डॉक्यूमेंट को एडिट करके उसमें पब्लिश किया। तो मेरी किताब इस लिहाज से जो मॉडर्न इंडिया के जो हिस्टोरियंस हैं उससे इसलिए मुख्तलिफ़ है कि मैंने थ्योरी पे ज़्यादा बात नहीं की, मैंने वो डॉक्यूमेंट्री एविडेंस को अंग्रेज़ी में करके पेश किया कि आने वाली नस्लें इस किताब से एक लेसन लें कि कितना मटेरियल जो है वो उर्दू और फ़ारसी में मौजूद है अठारह सौ सत्तावन पे, ताकि वो इस पे काम करें। मैं समझता हूँ 2007 में जब हमने अठारह सौ सत्तावन की डेढ़ सौवीं सालगिरह बनाई तो उसकी कोई तैयारी हमने नहीं की, ना मुल्क ने की ना अवाम ने की। जितनी किताबें आई वो अठारह सौ सत्तावन, डालरिम्पल की किताब 2006 में आ गई और ना आई सी एच आर कोई किताब 2007 में पब्लिश कर सका, ना दूसरे ऑर्गेनाइजेशन, ना दूसरी यूनिवर्सिटीज़, सब जाके कब जब 2007 शुरू हो गया। तो अब मैं समझता हूँ दो हज़ार सत्तावन भी आने वाला है, हम तो नहीं होंगे लेकिन ज़ाहिर नस्लें तो होंगी। तो अब मुल्क को भी, मुल्क के जो ऑर्गेनाइजेशंस हैं उनको इस पर काम कराना चाहिए ताकि जब दो हज़ार सत्तावन में मुल्क अठारह सौ सत्तावन की दो सौवीं सालगिरह मनाए तो उसके बाद उसके पास एक ज़ख़ीम लिटरेरी एविडेंस पब्लिश फॉर्म में होनी चाहिए ताकि वो आइंदा आने वाली नस्लों को एक मशअल राह का काम कर सके।
बहुत बहुत शुक्रिया सर, आपने अठारह सौ सत्तावन के तारीख़ नवीसी को हमने बहुत अच्छे से समझाया।
शुक्रिया।
उम्मीद करता हूँ कि आप इस उन्वान को अच्छे से समझे होंगे। आइंदा क्लास में दोबारा आपसे मुलाकात होगी, तब तक आदाब।